हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ झकास ही होंगे। अगर आप अपने सिक्स पैक्स बनाना चाहते हैं, अपने टमी को कम करना चाहते हैं, वजन कम करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए मेरे भाई और उनकी बहनों, सॉरी भाई और बहनों, आज हम लोग बनाने वाले हैं मूंग दाल की खिचड़ी। वेजिटेबल भी डालेंगे इसमें बहुत सारे, और हेल्दी तो बनेगी ही, मूंग दाल की खिचड़ी है तो हेल्दी तो बनेगी। वीडियो पूरा देखिएगा वरना मिस कर देंगे मेरा भाई, मेरा सिक्स पैक्स एप्स मिस कर देंगे। सबसे पहले एक कटोरी आपको चावल लेना है, कोई सा भी खुदड़ू वाला चावल लेना है, बासमती चावल मत लेना, नॉर्मल चावल लेना। और उसी कटोरी से एक कटोरी आपको मूंग की दाल, सिंपल मेजरमेंट है। और इसमें अब आपको पानी डालना है और सर्वप्रथम इसे आपको अच्छे से एक दो पानी से वॉश कर लेना है, ठीक है। एक दो पानी से वॉश करने के बाद आपको इसे भिगो के छोड़ना है, मतलब पानी में डूब जानी चाहिए ये दाल और चावल। बस इतना भिगो के दस मिनट के लिए कम से कम छोड़िएगा, आधे घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। कुकर ले लिया है मैंने क्योंकि हम कुकर में बनाने वाले हैं। हम्म, हम्म, आहा, आहा, जी हाँ। तो अब हम मैंने इसमें डाल दिया है तीन से चार चम्मच घी। देखिए सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है, तो घी डालिएगा, तेल ना डाल दीजिएगा, कहीं मेरा तेल ना निकल जाए। ये कुछ सब्जियां हैं जिसमें है गाजर, शिमला मिर्च, फूल गोभी और, और क्या है, स्वीट कॉर्न्स। ये सारी सब्जियां हम इसमें डाल देंगे। इक्वल क्वांटिटी में ये सब्जियां थी, वीडियो कट हो चुकी है बट मैं आपको बता देता हूँ, सौ सौ ग्राम की जितनी ये सब्जियां थी इक्वल क्वांटिटी में सारी सब्जियां थी। हाई फ्लेम पे मैंने दो मिनट तक इन्हें पकाया है ऑयल में। और फिर हम ये जो हमने चावल भिगो के रखे थे ना, चावल और दाल, पानी निकाल के सब इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। अब जितना आपने चावल लिया है उससे पाँच गुना आपको पानी लेना है। एक कटोरी चावल तो पाँच कटोरी पानी, थोड़ा ज़्यादा कम लग सकता है, बस कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक टमाटर मैंने इसमें चॉप किया हुआ डाल दिया है। अब लगभग तीन से चार टेबलस्पून के जितना मैंने इसमें चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल दिया है। ये बहुत अच्छा फ्लेवर देगा और कलर भी बहुत अच्छा देगा। और हम इसमें लाल मिर्च नहीं डालने वाले हैं तो हरी मिर्च डालेंगे, लगभग एक टेबलस्पून के जितना चॉप किया हो, मतलब चार पाँच हरी मिर्च है चॉप की हुई। और स्वाद अनुसार नमक आपको इसमें ऐड कर देना है। हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच डाल देंगे। और अब हम इन सारी चीज़ों को एक साथ पहले आपको मिला लेना है। सेहत से भरा हुआ है मेरे भाई, कहीं मत जाइएगा। तो अच्छी तरह से हम पहले इसे मिला लेंगे। और अब कुछ नहीं करना आपको, ये कुकर का ढक्कनवा लेना है और इसे लगा देना है। सीटी इसमें लगानी है आपको चार पाँच भी लगा सकते हैं। खिचड़ी थोड़ी ना गली हुई रहती है ना तो ही अच्छा रहता है, कोई हम राइस तो बना नहीं रहे।
ताकि खिले खिले चावल मिले। तो खिचड़ी चार से पाँच सीटी, डिपेंड ऑन your rice. तो मैंने चार से पाँच सीटी लगाई है, लगभग पाँच लगा ली है। और ये देखिए हमारी जो खिचड़ी है वो बनके तैयार हो चुकी है, कलर से लबालब भरी हुई है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो उठाते हैं इसे और रखते हैं साइड में, और ये एक पैन ले लेंगे। अब हम थोड़ा कैमरा को एडजस्ट करेंगे, ये काफ़ी नीचे दिख रहा है, आजा और ऊपर आजा, बस ये सही है, सही है ना, बताइएगा। हम्म, अब फिर से इसमें हमने बड़ा सा चम्मच भर के घी डाल दिया, लगभग दो चम्मच होगा ये। और अब हम जब ये घी मेल्ट हो जाए तो तीन मैंने सूखी लाल मिर्च डाल दी है, इससे ना बहुत ही अच्छा सौंधा फ्लेवर आता है, ठीक है। हींग डाल दी है एक चौथाई चम्मच, और बस इसे तड़का लेना है दस सेकंड के लिए, ज़्यादा मत पकाइए वरना हींग काली पड़ जाएगी। और बस कुकर में के तरफ जाना है और कुकर में इसे डाल देना है, सिंपल। ऊपर से थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे चार चांद लगाने के लिए। और ये देखिए लबालब धुएं छोड़ता हुआ हमारा हेल्दी सिक्स पैक्स वाला खिचड़ी बनके तैयार है मूंग दाल की। आप लोग ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा कि आपकी जो ये खिचड़ी है कैसी बनी है और कितने दिन में आपने सिक्स पैक्स बना लिए हैं। हाँ ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ ये धांसू रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। जरूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा, फीडबैक्स दीजिएगा मुझे कमेंट में। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के नए रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching, bye bye.